Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। आज मैं Vivek Mohan से लिखी हुई राजा राममोहन राय पुस्तक में स्वतंत्र रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे के बारे में आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। राममोहन ने उस प्रत्येक रूढ़िवादी परंपरा का खंडन किया जो मानव कल्याण के मार्ग में बाधा बनकर खड़ी थी। समुद्र को हिंदू धर्म में देवता की संज्ञा दी जाती रही है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार समुद्र ब्राह्मण है जो अपने अमूल्य खजाने द्वारा मनुष्यों का कल्याण करता है, इसलिए उसकी पूजा करना हिंदू धर्म में काफ़ी प्रचलित था। समुद्र पार करना तथा विदेशों में जाना उन दिनों पाप माना जाता था। इस प्रकार के विचार आजकल हास्यास्पद लग सकते हैं, परंतु हेठ सौ वर्ष पूर्व ऐसा विश्वास था कि किसी भी हिंदू के लिए सागर पार करना अधार्मिक है। अगर कोई हिंदू ऐसा करता है तो उसे समुद्र देव का अनादर करने का दंड भुगतना पड़ेगा। भारतीयों में राममोहन ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने अंधविश्वास को न मानते हुए समुद्र पार करके इंग्लैंड की ओर रुख किया। अंग्रेजों द्वारा दिल्ली के बादशाह को दी जाने वाली रकम बहुत कम थी, जिसको बढ़ाने के लिए उन्हें इंग्लैंड के राजा के सामने एक अर्जी पेश करनी थी। मुगल बादशाह ने अपने खर्च पर ही राममोहन को इंग्लैंड भेजने का निर्णय किया था। यह वही अवसर था जब उस प्रथम आधुनिक भारतीय को राजा की उपाधि से सम्मानित किया गया था। एक ऐसा बेताज बादशाह जिसकी हुकूमत इंसानी दिलों पर चलने लगी थी। राममोहन इंग्लैंड राजा राममोहन राय बनकर ही गए थे। खर्च बढ़ाने की अर्जी देने के अतिरिक्त उनका दूसरा उद्देश्य वही था जिसके कारण बाल्यकाल में उनका हृदय दग्ध हुआ था, जब उन्होंने अपने भाभी को जबरन सती कराते हुए अपने धर्मांध सगे संबंधियों को देखा था। वे पार्लियामेंट में सती प्रथा को नष्ट करने के लिए तर्क प्रस्तुत करने के लिए उत्साहित थे। राममोहन के इंग्लैंड बैंड का कई विरोधी लोगों ने जमकर विरोध किया। कई ब्रिटिश नागरिक भी यह चाहते थे कि राममोहन इंग्लैंड में न घुसे, क्योंकि राममोहन की ख्याति उनसे पहले ही इंग्लैंड पहुंच चुकी थी। कई अवरोधों को पार करते हुए राममोहन जब लिवरपूल में उतरे तो वहां के प्रमुख नागरिकों ने उनका स्वागत किया। पैरालिसिस के व्याधि से ग्रस्त प्रसिद्ध इतिहासकार श्री विलियम राथबोन ने राममोहन को बुलाने और उनसे भेंट करने का निमंत्रण लेकर अपने पत्र को भेजा, जिसे राममोहन से सहर्ष स्वीकार किया। राथबोन ने राममोहन से मिलकर यह कहा, आज उनकी एक बड़ी इच्छा पूर्ण हुई है। इंग्लैंड की कई बड़ी संस्थाओं ने राममोहन का स्वागत किया। हर जगह उनके खुले विचारों और तर्कों का स्वागत किया गया। इंग्लैंड के निवासी उनके विचार सुनकर आश्चर्यचकित रह गए कि एक भारतीय उनकी संस्कृति के बारे में इतनी गहरी जानकारी रखता है जितनी उन्हें भी नहीं थी।
इंग्लैंड की सफल यात्रा में उपरांत के फ्रांस भी गए। कुल मिलाकर उनकी इंग्लैंड यात्रा सफल सिद्ध हुई। यद्यपि बादशाह को दी जाने वाली रकम पूर्णतया निश्चित नहीं की जा सकी, फिर भी उन्हें तीन लाख रुपए वार्षिक देने का निर्णय किया गया। अगले एपिसोड में राजा राममोहन राय के बारे में और कुछ अंशों को जानेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.